नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, इस वीडियो में कौशल रोजगार निगम से जुड़ी एक खबर पर बात करेंगे और साथ में आप लोगों के दो तीन दिन से जो बहुत ही ज़्यादा एक ही विषय पर, एक ही सवाल पर बार बार कमेंट आ रहे हैं, उसका जवाब आप लोगों को देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, जल्दी ही छोटी सी वीडियो में ये सारी बातें करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, कौशल रोजगार निगम में रखने की मांग को लेकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष को सौंपा ज्ञापन। जब से हरियाणा सरकार ने कौशल रोजगार निगम बनाने की घोषणा की है, तभी से अलग-अलग विभागों में काम कर रहे कच्चे कर्मचारी अपने जो, अ, नाम कौशल रोजगार निगम में जोड़ने के लिए सरकार से गुहार लगा रहे हैं। समय-समय पर इस तरह से अलग-अलग डिपार्टमेंटों के कर्मचारी धरना प्रदर्शन या ज्ञापन देते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं, अ, चरखी दादरी भास्कर से खबर ली है। बाढड़ा शिक्षा प्रेस, अ, प्रेरक संघ के प्रदेश अध्यक्ष मास्टर विनोद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष को मांग पत्र देते हुए, यानी कि शिक्षा प्रेरक संघ है ये, इन्होंने अपना जो है मांग की है कि हमें भी कौशल रोजगार निगम के तहत लिया जाए, ठीक है। ये जो कर्मचारी हैं काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं और यहाँ पर दिया गया है कि हरियाणा में अगस्त 2012 से जून 2017 तक अनुबंध आधार पर प्रौढ़ शिक्षा व स्वच्छता अभियान में इक्यावन सौ प्रेरकों ने कार्य किया है, ठीक है। तो ये सारे के सारे काफ़ी अनुभवी भी हैं, लंबा अनुभव है, तो इन्होंने अपने अनुभव के आधार पर जो है नियुक्ति की मांग की है कि हमें उसमें लिया जाए कौशल रोजगार निगम के तहत। यहाँ पर बताया गया है कि शिक्षक शिक्षा प्रेरकों के अनुभव और कार्य को देखते हुए कौशल रोजगार निगम में सभी को रोजगार देकर सरकार इनके साथ न्याय करने का कार्य करे। अगर सरकार शिक्षा प्रेरकों को कौशल रोजगार में रखकर प्रेरक, अ, रोजगार नहीं देती है तो शिक्षा प्रेरक संघ समाज हर वर्ग का साथ लेकर बड़ा आंदोलन करने का निर्णय लेगा। तो आंदोलन की चेतावनी भी दी गई है साथ में और बोला गया है कि हमें लिया जाए। तो प्रदेश अध्यक्ष भाजपा को अपना ज्ञापन सौंपा है, यानी कि अपनी मांगों को रखा है। अब आते हैं मुख्य इस बात पर जो सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं, इस पर बात कर लेते हैं। तो ओमवीर राठी जी का कमेंट्स है, दो घंटे पहले ही है। भाई साहब, हम पहले से ही आउटसोर्सिंग पॉलिसी से लगे हुए हैं, तो क्या मुझे भी रजिस्ट्रेशन करवाना होगा कौशल रोजगार निगम में? देखिए ओमवीर जी, बहुत सारे डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिन्होंने अपने कर्मचारियों का डाटा भेज दिया है और उनके रजिस्ट्रेशन शो भी कर रहा है। तो आप लोग सबसे पहले तो ये है कि करवाना है नहीं करवाना है वो बाद की बात है। सबसे पहले तो आप लोगों को अपना खुद चेक करना है। आप वेबसाइट पर जाइए, लगातार कमेंट्स के माध्यम से मैं आप लोगों को अपडेट दे भी रहा हूँ, फिर भी लगातार कमेंट आ रहे हैं तो एक वीडियो में डालना ज़रूरी हो गया है। आप वेबसाइट पर जाइए, वेबसाइट जैसे ही आप खोल लेंगे आपका रजिस्ट्रेशन, ठीक है, रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन में आप अपनी फैमिली आईडी डालेंगे। फैमिली आईडी डालने के बाद आपके पास ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद आपकी फैमिली आईडी ओपन हो जाएगी। उसमें आप अपना नाम सेलेक्ट कीजिए। जैसे ही सामने जो फ्रंट पेज खुलेगा उसमें थोड़ा सा ऊपर से उसको सरकाएंगे तो नीचे की तरफ आपको दाएं तरफ, ठीक है, करंटली वर्किंग के ऑप्शन में आपको पता चल जाएगा आप काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर आपको दिखा देगा। अगर करंटली वर्किंग में आपका गवर्नमेंट पीएसयू गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या पीएसयू। पीएसयू मतलब पब्लिक सेक्टर कोई यूनिट हो सकती है जहाँ पर आप काम कर रहे हो गवर्नमेंट की कोई यूनिट में, या फिर आप किसी भी कॉरपोरेशन वगैरह में इस तरह से काम करते हैं तो वहाँ पर आपको दिखा देगा, ठीक है। तो ये कमेंट सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, ये सवाल जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनके मन में संशय है हमारा हुआ है नहीं हुआ है। यहाँ पर भी देख सकते हैं, फतेह सिंह जी बोल रहे हैं ग्यारह साल से आउटसोर्सिंग पार्ट एक में काम कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन करना है या नहीं करना है, पहले आप चेक कीजिए करना है या नहीं करना है। फतेह सिंह जी ये फिर से देख लीजिए। Manish Maan ji central government experience है सर, मैं डाल सकता हूं क्या? तो आप फार्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, इसके लिए मैं आप लोगों को ये दिखाना चाह रहा हूं। ये वेबसाइट का फ्रंट पेज रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्पेशल यहाँ पर पहले ही नोट दिखाया जाता है कि do you have any prior work experience in department board corporation statutory commission authority of government of Haryana, ठीक है। तो आप लोग इसे क्लियर हो जाएंगे, आपके कमेंट का यही जवाब है, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा यहाँ पर स्पेशल दे रखा है, डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा के होने चाहिए, ये चीज़ इन्होंने बताई हुई है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों का ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद आगे ले लेते हैं। आ, सर मेरे पास प्राइवेट कंपनी का एक्सपीरियंस है, मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो आपका भी यही जवाब है, इसमें स्पेशल लिख रखा है गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा का एक्सपीरियंस इसमें चलेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं, हरियाणा रोडवेज में दस साल से ठेकेदार के मीडियम से सब सफाई कर्मचारी लगे हुए हैं, उन्हें भी फॉर्म भरना है क्या? तो आप लोग पहले तो अपना चेक कीजिए, अगर आप फिलहाल काम कर रहे हैं, ठीक है, या फिर नहीं है तो आप अपना एक्सपीरियंस बनवा कर अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद मनीष टाक जी पूछ रहे हैं सर जो पहले से लगे हुए हैं वो खुद रजिस्ट्रेशन करेंगे या डिपार्टमेंट करेगा? तो खुद रजिस्ट्रेशन करना है या डिपार्टमेंट, तो पहले आप अपना चेक कीजिए, मैंने आप लोगों को बता दिया चेक करने का तरीका। अगर नहीं है तो आप अपना एक्सपीरियंस बनवा कर खुद भी रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ले लेते हैं रणवीर सिंह जी को, सर मैं एग्रीकल्चर में पार्ट वन में सात महीने से लगा हुआ हूँ सर, मुझे भी क्या करना है क्या? तो आप भी अपना चेक कर लीजिए। ये जो मैंने मैं जो क्वेश्चन लिया है वो इसीलिए लिया है क्योंकि एक ही क्वेश्चन हर जगह से हर जगह से आ रहा है। सबसे बड़ी परेशानी ये है कि किसी का नाम शो करता है वहाँ पर, किसी का नहीं करता है। आप अपने डिपार्टमेंट से कंफर्म कीजिए क्या आप लोगों ने मतलब किया है हमारे लिए, क्या नहीं किया है। नहीं किया है तो आप अपने बेस पर उस चीज़ को करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं सर तीन महीने का एक्सपीरियंस है सर, चल सकता है क्या? तो तरसेम तरसेम खरटे जी, तो आपका तीन महीने का एक्सपीरियंस के मैंने कमेंट के माध्यम से बता दिया था, फिर भी दूसरे साथियों के लिए भी ये जवाब रहेगा कि छः महीने के लिए आपको आधा अंक मिलता है, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। एक साल के लिए एक अंक, ठीक है, दो साल के लिए दो अंक, तीन साल के लिए तीन अंक, इस तरह से आपको नंबर मिलते हैं और आपका जो है टोटल बनता है, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, आपका पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट वगैरह कुछ भी है, ठीक है, आपकी जो भी कंडीशन है उसके हिसाब से जो काउंटिंग होती है टोटल नंबरों की और उस पर जो मेरिट बनती है। तो आप देख लीजिए तीन महीने के हिसाब से आपके कितने नंबर बनेंगे, ठीक है। तो ये है सर प्लीज़ ये बताइए कि जो दिल्ली के कैंडिडेट हैं जिनकी फैमिली आईडी नहीं है बनी हुई है, और हरियाणा में गवर्नमेंट जॉब में थे वो कैसे अप्लाई करें। तो सुमन रानी जी देख लीजिए, आपके सवाल का भी यही जवाब है कि ये जो पोर्टल खुलता है ना, ये खुलता ही फैमिली आईडी से है। अगर आपके पास फैमिली आईडी नहीं है तो आप इसमें अप्लाई कैसे करेंगे, ये आप भी सोच सकते हैं। इसको फार्म को खोलने का सबसे पहला स्टेप है फैमिली आईडी आपको डालनी है वहाँ पर, तब आपके पास ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद वहाँ पर आपकी फैमिली आईडी की कंप्लीट डिटेल शो करेगा। तो आपका जवाब मेरे ख्याल से मिल गया होगा। तो इसमें बहुत सारे इस तरह के लगभग बहुत सारे गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये हो गया था, ये भी हो गया, ठीक है। तो ये मुख्य मुख्य थे जो सवाल थे जो लगातार आ रहे हैं साथियों के। तो मेरे ख्याल से जवाब आप लोगों को मिल गए होंगे। बाकी हम कोशिश करते रहते हैं समय समय पर वीडियो के माध्यम से आप लोगों के जवाब देने के और कौशल रोजगार निगम से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी पाने के लिए दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.